ओम नमः शिवाय। दोस्तों, मासिक शिवरात्रि 2 दिसंबर को है। आइए जानते हैं शिवरात्रि के महत्व, पूजन विधि, शुभ मुहूर्त और मंत्र के बारे में। पौराणिक जानकारी के अनुसार हिंदू धर्म में प्रति माह आने वाली शिवरात्रि का शिव भक्तों के लिए बड़ा महत्व है। माना जाता है कि महाशिवरात्रि की मध्यरात्रि को भगवान शिवलिंग रूप में प्रकट हुए थे। उसी समय ब्रह्मा और विष्णु के द्वारा पहली बार शिवलिंग का पूजन किया गया था। हर महीने कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी पर शिवरात्रि मनाई जाती है, जो कि मासिक शिवरात्रि के नाम से जनमानस में प्रचलित है। वैसे तो एक वर्ष में एक महाशिवरात्रि और ग्यारह शिवरात्रियां पड़ती है, जिन्हें मासिक शिवरात्रि के रूप में शिव जी के विशेष पूजन अर्चन के साथ मनाया जाता है। मासिक शिवरात्रि हर माह में एक बार आती है। इस तरह से बारह शिवरात्रि मानी गई है। यह हिंदी माह के दोनों पक्षों की त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष व्रत रखा जाता है। धार्मिक शास्त्रों की माने तो मासिक शिवरात्रि पर व्रत उपवास रखने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। यह व्रत धन की देवी महालक्ष्मी, सावित्री, पार्वती, सरस्वती, इंद्रानी, गायत्री और रति आदि ने शिवरात्रि का यह व्रत किया था और शिव कृपा प्राप्त करके अनंत फल प्राप्त किए थे। इस व्रत के संबंध में कहा जाता है कि जिस भी व्यक्ति को शिव पार्वती जी की कृपा प्राप्त करना हो, उन्हें मासिक शिवरात्रि व्रत अवश्य करना चाहिए। पंचांग की तिथि के अनुसार इस बार मार्गशीर्ष मास की मासिक शिवरात्रि व्रत गुरुवार 2 दिसंबर 2021 को रखा जाएगा। शिवरात्रि पूजन रात्रि में होने के कारण शिवरात्रि व्रत 2 दिसंबर को ही किया जाएगा। इस दिन भगवान शिव जी का व्रत पूजन विशेष फलदायी रहेगा। आइए जानते हैं कैसे करें मासिक शिवरात्रि व्रत पूजन और विधि के बारे में। मासिक शिवरात्रि इस दिन सुबह जल्दी उठे और नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाए। इसके बाद जिस जगह पूजा करते हैं वहां साफ कर ले। फिर शिवजी को पंचामृत से स्नान कराए। उन्हें तीन बेलपत्र, भांग, धतूरा, जायफल, फल, मिठाई, मीठा पान, इत्र अर्पित करे। शिवजी को चंदन का तिलक लगाए। खीर बनाकर उसका भोग लगाए। दिन भर भगवान शिव जी का ध्यान और उनकी स्तुति करे। रात्रि के समय प्रसाद रूपी खीर का सेवन कर पारण करे और दूसरों को भी प्रसाद बांटे।
अब जानते हैं मासिक शिवरात्रि तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। मार्गशीर्ष कृष्ण त्रयोदशी तिथि का प्रारंभ बुधवार एक दिसंबर को रात्रि ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट से शुरू हो रहा है और गुरुवार 2 दिसंबर 2021 रात्रि आठ बजकर छब्बीस मिनट पर त्रयोदशी समाप्त होगी। उसके बाद से चतुर्दशी तिथि शुरू होगी, जो कि दिन शुक्रवार 3 दिसंबर को शाम चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगी। पंचांग की मान्यता अनुसार प्रदोष व्रत उदया तिथि में गुरुवार 2 दिसंबर को रखना ही उचित माना जाएगा। शिवरात्रि के दिन इन मंत्रों का जाप आपको करना चाहिए। ओम नमः शिवाय, ओम शिवाय नमः, ओम ऐं ह्रीं शिव गौरीमय ह्रीं ऐं उम, ओम ह्रीं नमः शिवाय ह्रीं ओम, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। धन्यवाद।